Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू और मटर की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी जो हम बनाएँगे प्रेशर कुकर में। आलू और मटर की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, बट एक बार आप मेरे तरीके से बना के देखिए, ये इतनी टेस्टी बनती है कि जो भी खाएगा ना वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो इसके लिए सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे चार बड़े चम्मच सरसों का तेल और इसे हमें अच्छे से गर्म करना है जब तक कि तेल में से धुआँ नहीं आने लगता। और जब धुआँ आने लगेगा तो हम तेल को थोड़ा ठंडा करेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। वैसे मैं बता दूँ कि आज मैं फ़र्स्ट टाइम चूल्हे पे कुकिंग कर रही हूँ और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हींग। बस इसमें और कोई भी हम खड़े गर्म मसाले ऐड नहीं करेंगे, बस बहुत ही कम मसाले में बनाएँगे, बट बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। बहुत ज़्यादा मसाले ऐड करने से जो इसका अपना टेस्ट होता है, मटर की जो मिठास होती है वो दब सी जाती है। तो कम मसाले में बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया है दो छोटे साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ और इसे हमें पकाना है जब तक कि प्याज जो है वो गोल्डन नहीं हो जाता, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए यहाँ पर जो प्याज है वो हल्का हल्का गोल्डन हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट एक छोटा चम्मच। बहुत ज़्यादा आपको नहीं डालना है, इसे भी हम भून लेंगे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि अदरक और लहसुन का जो रॉ फ्लेवर है, जो कच्चापन है वो चला नहीं जाता। गैस का जो फ्लेम है वो आप लो पे रखें। तो ये देखिए यहाँ पर जो अदरक और लहसुन है वो भी अच्छे से भुन गया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो सबसे पहले डाल देंगे हल्दी पाउडर एक तिहाई छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच ऐड कर देंगे लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ छोटे चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच। इसके साथ ही इसमें जाएगा अमचूर अमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच। और यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो इसे हल्का सा प्योरी भी कर सकते हैं या फिर बिल्कुल बारीक काट के भी डाल सकते हैं। इससे जो सब्ज़ी का टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आता है। कद्दूकस करके मैंने उसका छिलका हटा दिया था जो टमाटर का होता है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम साथ ही में डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, जिससे कि जो मसाला और टमाटर है वो अच्छे से भून जाए। तो नमक भी हम साथ ही में ऐड करेंगे और इसे भून लेंगे हम कवर करके। लीड आपको अच्छे से नहीं लगानी है, बस ऐसे ही कवर कर दे और इसे भून लें जब तक कि इस तरह से आपको जो तेल है वो ऊपर ऊपर ना दिखने लगे। यहाँ पर ये देखिए मसाला जो है वो अच्छे से भून के आप देख सकते हैं कि सारा जो ऑयल है वो ऊपर ऊपर फ्लोट करने लगा है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को क्यूब्स में कट करके रखा हुआ था, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे फिर से हम अच्छे से मिक्स करेंगे और आलू को मसालों के साथ हम भून लेंगे कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पर आप भून लें।
बीच बीच में आप इसे चलाते रहे, आपको इसे छोड़ना नहीं, आप चाहे तो इसे कवर भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने आलू को पाँच मिनट के लिए मसालों के साथ भून लिया है। मिक्स करेंगे इसे हम। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। यहाँ पर मैं इसमें एक कप मटर ऐड करी हूँ। इस टाइम जो हरे मटर है वो सीज़न में है तो मैं इसमें फ्रेश मटर ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो फ्रोज़न भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बिल्कुल ताज़ी हरी मटर ली है, जो खाने में मीठी मीठी भी है और इससे जो सब्ज़ी है वो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और आलू मटर को भी हम मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। कम से कम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे हम इसे। हल्का सा आप इसे ऐसे ही कवर कर दें। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने आलू और मटर को भी अच्छे से भून लिया है मसालों के साथ और इसे मिक्स कर देंगे हम। ये देखिए मसाले जो हैं वो अच्छे से भुन गए हैं सब्जियों के साथ भी। आपको इसे लो फ्लेम पे ही पकाना है, वरना जो मसाले हैं वो जलने लगेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे तीन हरी मिर्च, जिसे मैंने बीच से कट लगा दिया है, और इसे भी डालकर हम मिक्स करेंगे। और अब हमें इसमें पानी ऐड करना है तो आप पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं कर रही हूँ, सिर्फ एक कप ही पानी ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे। आप पानी की क्वांटिटी कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। तो पानी डालने के बाद फिर से हम इसे मिक्स कर देंगे। और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलें। ये देखिए पानी डालकर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम इसकी लीड लगा देंगे और इसे हम दो विसल आने तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। जब दो सीटी आ जाएगी तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा और इसका सारा प्रेशर ये देखिए यहाँ पर निकल चुका है। दो सीटी आने के बाद मैंने बंद कर दिया था, तो सारा प्रेशर निकलने के बाद हम इसे इस तरह से खोल लेंगे। ये देखिए जो सारा ऑयल है वो आपको ऊपर ऊपर दिख रहा होगा, आपको देख ही के समझ में आ रहा होगा कि जो सब्ज़ी है वो बहुत ही टेस्टी बनी है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। और लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटा चम्मच इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। इसके साथ ही इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इन सबको मिक्स कर देंगे हम। ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी इजी आलू मटर की सब्ज़ी जो है वो बन के रेडी हो गई है। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। जो भी इसे खाएगा ना वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा। तो आप भी इसे ट्राई करें और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप इसकी पिक्चर भी मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं, आईडी मैंने नीचे दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye bye, take care.